Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे some famous local storm of hot weather season, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक। अब इंपॉर्टेंट टॉपिक क्यों कह रहा हूं मैं इसे, तो एकदम सटीक बात बताता हूं मैं आपको कि हम Local Storm के बारे में पढ़ेंगे जो कि Hot Weather Season की होने वाली है, गर्मियों में जो Local Storm चलती हैं। तो अब जो कॉम्पिटिटिव्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप लोगों के लिए टॉपिक इंपॉर्टेंट बन जाता है। एमसीक्यू फॉर्मेट में, मैच the column वाले फॉर्मेट में क्वेश्चन आ सकते हैं कि कौन सी Local Storm कहां पाई जाती है, किस नाम से जानी जाती है, आप बताइए, मैच कीजिए, ठीक है। तो उस सेंस में ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। class 11th वाले बच्चे आपके बॉक्स में दिए एक छोटी, ठीक है, आपके एक बॉक्स में डिटेल दिए, लेकिन इस पे डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है, what are the different local storms found in hot weather season. तो उस सेंस में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसे अच्छे से समझना, स्किप मत करना, फैक्चुअल डिटेल से समझना ही तो है बस। और उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात मेरी क्या सुन लो कि Magnet Brains पर आपको आपका complete syllabus free of cost available है। जी हां, मजेदार बात बताता हूं मैं आपको, सिर्फ एक chapter या दो chapter देकर कोई प्रीमियम course नहीं है यहां, यहां सारे चैप्टर्स free ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं, सब कुछ, और सिर्फ class 11 के लिए नहीं, class 4 से class 12th के लिए है ना। मजेदार बात अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइएगा इस बारे में। देखिए तो समझिए यहां पे क्या है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो एक जो Local Storm होती है वो होती है मैंगो शावर, ठीक है। मैंगो तो आपको पता है क्या होता है, मैंगो यानी आम, ठीक है, आम फलों का राजा है। अब आप देख रहे हो तो आम पकता कैसे है, आप बोलोगे सर पेड़ पे पकता है, ठीक है, लेकिन बहुत सारे आम की तरह बहुत सारे ऐसे फ्रूट्स होते हैं जो पहली जो बौछार होती है पानी की उससे पकते हैं। जैसे आपने, अ, अ, जामुन की अगर हम बात करते हैं, ब्लूबेरीज जो होती है, तो जामुन जो होती है वो भी ऐसे ही पकती है कि पहली बौछार जब आती है ना पानी की तो वो उन्हें उस फल को वो, अ, पका देती है, ठीक है। तो यहां पे क्या है, मैंगो शावर किसके लिए यूज किया गया है, तो towards the end of summer, जब समर खत्म होने वाले हैं, हाँ इस चीज को समझो, जैसे अभी तक हमने क्या पढ़ा, जो हम रिदम ऑफ साइकिल, अ, सीजन्स पढ़ रहे हैं, तो उसमें हमने कोल्ड वेदर सीजन के बारे में पढ़ लिया, अ, which sets in near about mid of November, ठीक है। तो मिड ऑफ नवंबर से वो स्टार्ट होता है, मिड ऑफ नवंबर से वो चलता है, अ, कहां तक, तो आप देखेंगे नवंबर से जनवरी फेब तक चलता रहता है, फेब आ जाता है, मार्च आ जाता है, और फिर मिड ऑफ मार्च से, अ, Hot Weather Season स्टार्ट होता है, समर स्टार्ट होते हैं, विंटर्स के बाद में समर। अब वो समर कब तक चल रहे हैं, तो आप देखोगे मई जून। अब मई जून के एंड में क्या होने लगता है, ये जो Local Storms हैं, ये Local Storms क्या करने लगती है, अपना डांस नाचने लगती है, ठीक है, अपना डांस करने लगती है कि हाँ, अ, हम आ गए हैं अब, मतलब अभी मानसून नहीं आया है, साउथ ईस्ट मानसून सीजन जो है वो हम Next Video में पढ़ेंगे, लेकिन समर्स भी पूरी तरह से गए नहीं। तो जो बीच वाला टाइम पीरियड है, जो टर्बुलेंट टाइम पीरियड है, जब आंधी तूफान चल रहे होते हैं, उस टाइम पीरियड में ये Local Storms चलती है, तो उन्हें हम पढ़ रहे हैं। तो पहली क्या है, मैंगो शावर है। तो towards the end of summer there are pre monsoon Showers which are which are a common phenomena in Kerala and coastal area of Karnataka. तो केरला और कोस्टल एरिया ऑफ कर्नाटका जो है, मैप पर भी ध्यान रख लो, मैप पे अगर आता है तो, तो जैसे आप देखोगे ये वाला रीजन जो है यहाँ पे मैंगो शावर हो रही है, ठीक है। तो ये मैंगो शावर जो है तो इस तरह से क्या होती है, केरला और कर्नाटका के कोस्टल रीजन में देखने को मिलती है। अब सवाल अगर आपके मन में आ रहा है कि इन्हें मैंगो शावर क्यों कहा जा रहा है, तो locally they are known as mango shower since they help in the early ripening of mangoes. जो आम है तो आम को पकाने में ये मदद करती है, जो बौछारें आती है पानी की प्री मानसून, मतलब मानसून के आने से पहले जो शावर्स होती है मानसून शावर्स, उन्हें मैंगो शावर कहा जाता है। ये ध्यान रहेगा, एरिया ध्यान रखना, नाम ध्यान रखना, क्यों कहा जाता है ये ध्यान रखना, बस इतना ही आने वाला है, इससे ज्यादा कुछ नहीं आने वाला है। तो अब आगे देखो क्या है, मैप पे आपको बताइए कहाँ है। फिर अगली चीज क्या है, ब्लॉसम शावर। तो ये मैंगो शावर ही ब्लॉसम शावर के नाम से भी जानी जाती है। अब ब्लॉसम मतलब क्या है, खिल उठना। तो कौन खिल उठता है यहाँ पे, तो with this shower coffee flowers blossom in Kerala and nearby area. तो यही एरिया है, यहाँ पे जब ये कॉफी फील्ड्स में इस तरह की जो प्री मानसून शावर्स होती है, जो बौछारें आती है, तो उन्हें क्या कहा जाता है, उन्हें ब्लॉसम शावर कहा जाता है, क्योंकि उनके आने से क्या होता है, उनके आने से आपको ये देखने को मिलता है कि हाँ जो कॉफी है वो ब्लॉसम होने लगती है, वो फ्लरिश होने लगती है, ठीक है। तो ब्लॉसम शावर भी हो गया, मैंगो शावर, ब्लॉसम शावर। तो आप ये ध्यान रखना है कहाँ पे, तो ये ये वाला जो वेस्टर्न कोस्टल एरिया है हमारा, कर्नाटका केरला, उस रीजन में जानी जाती है, वहां पे पाई जाती है। फिर क्या होता है, ठीक है, नॉर्वेस्टर्स। अब इन विंड्स के बारे में समझो ये क्या है, नॉर्वेस्टर किन्हें कहा जा रहा है, तो ये लोकली अलग-अलग जो ये इस रीजन में पाई जाने वाली विंड्स है उन्हें नॉर्वेस्टर कहा जाता है। नॉर्वेस्टर विंड्स क्या है, तो these are dreaded evening thunderstorm in Bengal and Assam. तो बंगाल और आसाम वाला ये जो रीजन है, ये वाला पूरा रीजन, ठीक है, इस रीजन में जो एकदम कह सकते हैं ना डरावनी सी शाम के समय में थंडरस्टॉर्म्स होती है, बादल गरज रहे हैं बहुत तेजी से और बिजलियां चमक रही हैं, उस समय पे जो हवाएं चलती है, जो लोकल स्टॉर्म्स चलती है, वो नॉर्वेस्टर के नाम से जानी जाती है। अब नॉर्वेस्टर में दो क्लासिफिकेशंस हैं, तो जैसे क्या होता है, their notorious nature can be understood from the local nomenclature of Kal Baisakhi. तो अब देखो ये जो हवाएं हैं ना, नॉर्वेस्टर का नेचर समझो थोड़ा सा, आपने अगर ध्यान दिया होगा तो मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि समर के जब समर्स खत्म होने वाले थे उस समय पे क्या होता है, इवनिंग टाइम पीरियड तक ड्राई और मॉइस्ट विंड्स जब क्या होती है मिक्सअप होने लगती है, तो वो स्ट्रॉन्ग स्टॉर्म्स को जन्म देती है, तेज हवाएं चलने लगती है। अब ये तेज हवाएं क्या कर रही तो आपने देखा किसी का छप्पर उड़ गया, ठीक है, वो तेज हवाएं में क्या, वो तेज हवाएं जो बहुत तेज चल रही तो आपने क्या देखा होगा कि किसी के घर में टीन रखे थे तो वो टीन उड़ गए। तो इस तरह से क्या होता है कि वो बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन करती है, पेड़ टूट गए। तो ये जब दिक्कतें होती है ना, तो ये जो हवाएं हैं, ये जो लोकल स्टॉर्म्स हैं, इनका नेचर बहुत नोटोरियस होता है, नटखट सा होता है, तो वो क्या करती है, डिस्ट्रक्शन लाती है। तो their notorious nature can be understood from the local nomenclature.
तो इनका क्या है, नामकरण जो है नोमेनक्लेचर लोकली क्या कर दिया गया है, इसको ऐसा बताया गया है काल बैसाखी है, काल बैसाखी, ये ध्यान रखना। तो बंगाल में ये जो नॉर्वेस्टर्स चलती है तो इन्हें काल बैसाखी के नाम से जाना जाता है। और काल बैसाखी जो शब्द है ना, ये अपने आप में क्या है, बताता है इनके नोटोरियस नेचर को। नोटोरियस नेचर को कैसे बताता समझो, दो शब्द है, काल बैसाखी। तो बैशाख का महीना होता है चेत बैशाख, जो हिंदू कैलेंडर है, तो हिंदू कैलेंडर के हिसाब से अगर देखेंगे, जैसे जो विक्रम संवत है, तो विक्रम संवत के हिसाब से जो अलग अलग मंथ्स है, तो उसमें क्या है, चैत्र आता है, चैत्र के बाद में वैशाख आता है। तो वैशाख जो होता है, तो वैशाख मंथ मतलब मई जून वाला टाइम पीरियड, हाँ मई जून, मई जून वाला जो टाइम पीरियड होता है, वो वैशाख के जो महीने होते हैं ना, तो उसके आगे काल लगा दिया। काल का मतलब क्या होता है आपको तो पता है, कैलामिटी होता है। काल मतलब क्या है कि अंत, एक तरह से एंड। तो calamity of the month of Baishakh वो बताया गया है कि calamity of the month of Baishakh, इसीलिए इस महीने को क्या कहा गया है, काल वैशाखी। इस महीने में जो शाम में हवाएं चल रही होती है वो काल वैशाखी होती है, ऐसे, ठीक है। ये आ गया समझ में। अब देखो क्या है, तो ये बंगाल वाले रीजन में काल वैशाखी के नाम से जानी जाती है। वही चीज आगे अगर देखोगे तो the showers are useful for tea, jute and rice cultivation. अब क्या होता है, तो शाम में जो हवाएं बिगड़ती हैं, ठीक है, और हवाएं बिगड़ने के बाद में कभी-कभी क्या है, आप देखोगे तो बारिश लेके आ जाती है, ड्रिजलिंग लेके आती है। तो जब बारिश होती है ना, तो the showers are useful for tea, jute and rice cultivation. In Assam these storms are known as Bardoli Chera, ठीक है, बारदोली चेरा नाम से जानी जाती है आसाम में यही हवाएं। तो ध्यान रखना, बारदोली चेरा आसाम में कहलाएगी और काल बैशाखी बंगाल वाले रीजन में कहलाएगी। तो बंगाल वाले रीजन में से क्या कहा जाता है, काल बैशाखी, और आसाम वाले रीजन में से बारदोली चेरा कहा जाता है। मैप पे भी बताते चल रहा हूं मैं, ध्यान रखते चलना इन चीजों को, ठीक है। ये हो गया, तो ब्लॉसम शावर्स हो गया, नॉर्वेस्टर्स हो गया और मैंगो शावर्स हो गया। इतनी हमने हवाओं के बारे में, लोकल स्टॉर्म्स के बारे में पढ़ लिया। एक और लोकल स्टॉर्म जिसके बारे में हम पिछले, पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं, लेकिन आप ब्रैकेट में दिए तो और पढ़ लेते हैं, वो क्या है, लू। तो लू भी लोकल स्टॉर्म है। कहां पे चलती है लू? तो लू नदन पार्ट में, जैसे आप देखोगे तो ये पूरा जो नदन प्लेन वाला पार्ट है, खास करके क्या है, ये जो राजस्थान वाला एरिया है, ऐसी चिपकती है ना, लू के बिस्तर में बैठा देती है। तो लू ये हवाएं चलती हैं, बहुत गर्म तेज हवाएं जो चलती है वो लू कहलाती है। अब ये, ये जो, अ, लोकल स्टॉर्म्स होती है, जो विंड होती है, इनका टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है लू का। तो हॉट ड्राई, सूखी रहती है, मॉइस्चर नहीं है, तो hot dry oppressing winds blowing in the northern plains from Punjab to Bihar. Punjab से लगा के बिहार तक का जो पूरा नदर्न प्लेन वाला रीजन है, इसमें क्या है, हॉट ड्राई विंड्स जो चल रही होती है नदर्न प्लेन में during the, uh, time of summer, ठीक है, तो समर के समय पे जो चल रही होती है वो लू कहलाती है, with higher intensity between, uh, Delhi and Patna. Delhi और पटना में इनकी इंटेंसिटी और ज्यादा रहती है। ऐसा, ऐसी इच्छा होती है ना गर्मियों के दिनों में कि पांच बज गए लेकिन फिर भी घर से बाहर निकलने की हिम्मत नहीं हो रही है। तो आपकी हिम्मत क्यों नहीं होती पता है, ये बाहर ये लू बैठी होती है, क्योंकि उस समय समर्स में आप बाहर निकलोगे और आपको ऐसे गर्म एक तरह से क्या लग रहा है, ऐसा लगता है कि बाजू में ही आग जल रही है। तो वो जो पूरा फिनोमेना होता है वो लू के कारण क्रिएट होता है।
I hope I am clear till this point, ठीक है। आपको सारी चीजें समझ में आ गई, जितने भी लोकल स्टॉर्म्स और विंड्स थे हॉट वेदर सीजन के वो आपको समझ में आ गए हैं। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Map पर भी आपने सारी चीजें देख ली है। I hope you enjoyed it, सारी चीजें समझ में आई है। अब Next Video में हम क्या करने वाले हैं, तो हम इन सीक्वेंस चल रहे हैं। कोल्ड वेदर सीजन हो गया, हॉट, हॉट वेदर सीजन हो गया। हॉट वेदर सीजन से अब जो साउथ वेस्ट मानसून आने वाला है, बारिश आने वाली है ना, तो जो ट्रांजिशन में जो लोकल विंड्स होती है हमने वो भी पढ़ ली है। अब हम बारिश लेके आएंगे Next Video में। मिलते हैं Next Video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.